Now again similar problem है checking link list whether it is a palindrome और not. So but, uh, जो इसका सॉल्यूशन है वो है डिफरेंट। पहले हम स्टैक बेस्ड सॉल्यूशन डिस्कस कर चुके हैं, सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और कार्ड भी ऊपर लगा दूंगा। सो, अब आज हम मेथड टू को डिस्कस करेंगे जो कि सबसे एफिशिएंट मेथड है, और देखते हैं इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या रहती है। तो हम बेसिकली स्टेप बाय स्टेप चलेंगे कि कैसे कैसे करना है। तो सबसे पहले इस सॉल्यूशन में करना क्या होता है, हमें middle of the linked list को फाइंड आउट करना होता है। पहली प्रॉब्लम हमारे पास ये आई कि अब हम मिडिल कैसे फाइंड आउट करें Linked List का। तो उसके भी दो मेथड्स होते हैं, एक एफिशिएंट है, एक काइंड ऑफ ब्रूट फोर्स है। सो दोनों मैं आपको बता देता हूँ, तो इसीलिए स्टेप बाय स्टेप ही चलेंगे जिससे कि आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगी। नाउ ये जो मेथड है ट्रेवर्सिंग का middle of a linked list का, तो इसके दो सॉल्यूशन होते हैं। सो पहला तो है ब्रूट फोर्स। तो ब्रूट फोर्स तो बहुत ही ऑब्वियस सी चीज़ है जो हर कोई इंसान करेगा। अगर आपको middle of the linked list find out करना है तो Linked List में आपको पता है कि आपको लेंथ तो गिवन नहीं होती, आप एकदम से लेंथ नहीं फाइंड आउट कर सकते, तो आपको कंप्लीट Linked List को ट्रेवर्स करना पड़ता है। जब कंप्लीट Linked List को ट्रेवर्स कर लोगे, नल हिट कर लोगे, तो आपको लेंथ पता चल जाएगी कि सपोज एन लेंथ का है। तो फिर आपको मिडिल पे अगर दोबारा मिडिल पे विजिट करना है, middle of the linked list find out करना है, तो आपको फिर दोबारा से एन बाई टू एलिमेंट्स का ट्रेवर्स करना पड़ेगा। तो आपने पहले एन एलिमेंट्स की ट्रेवर्सिंग करी, फिर एन बाई टू की करी, तो ये तो हो गया ब्रूट फोर्स, तो बिल्कुल जो एकदम आपके माइंड में आएगा। दूसरा जो सॉल्यूशन है वो काफ़ी इंटेलिजेंट सॉल्यूशन है, उसमें आपको दो पॉइंटर्स को लेना है। पहले से मैं ड्रॉ करके रखता हूँ ताकि आपका टाइम बच जाए, फालतू में इधर उधर आपको टाइम वेस्ट ना हो। दस घंटे तक बोलता रहूँगा तो वो भी एफिशिएंट नहीं है ना, तो आपको चीज़ जल्दी समझ में आनी चाहिए। तो सबसे पहले दो पॉइंटर ले लेने हैं आपने, पी वन और पी टू। अब कॉन्सेप्ट बस यही है कि पी वन को एक एक करके बढ़ाना है और पी टू को दो दो करके बढ़ाना है। तो अब आप समझ गए होंगे कि पी वन अगर एक किलोमीटर तय करता है तो पी टू इतने में दो किलोमीटर तय कर जाएगा।
तो आप समझ गए होंगे कि P1 half distance travel करेगा और P2 इतने में फुल डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा, तो P1 उसका हाफ करेगा। तो हमें half of the linked list ही तो निकालना है। तो बेसिकली P1 को वन वन जंप कराएंगे हम और P2 को टू टू जंप कराएंगे। तो देख लेते हैं बहुत आसानी से। और फिर इसमें दो केसेस होते हैं, एक तो आपकी Linked List की लेंथ ऑड है और एक इवन है। अगर Linked List की लेंथ ऑड है तो आपको एकदम परफेक्ट मिडल मिल जाएगा, और अगर Linked List की लेंथ इवन है तो आपको परफेक्ट मिडल नहीं मिलेगा। तो सिंपल सा है, तो इसको एक बार सिमुलेट करके देख लेते हैं कैसे होगा। तो नाउ P1 यहाँ है, P2 यहाँ है, तो इसको एक लेंथ बढ़ाओ तो P1 आपका आ गया इधर, और इसको दो बढ़ाना है, एक और दो, तो ये आपका P2 आ गया इधर, इधर से इसको काट दिया। अब P1 को एक बढ़ाना है तो P1 आपका आ गया इधर और इसको काट दो। P2 को दो बढ़ाना है, वन और टू, आपका P2 आ गया इधर और इसको यहाँ से काट दो। नाउ जो P2 है, जो P2 का नेक्स्ट है वो नल को पॉइंट कर रहा है, इज इक्वलेंस टू नल। यही आपकी टर्मिनेशन कंडीशन होनी चाहिए। अब अगर आप इसका लॉजिक कोड कर रहे हो तो ये आपका टर्मिनेशन कंडीशन होनी चाहिए। When P two next double equals to null then you will terminate it. So इस एट that moment जो P1 होगा आपका वो middle of the linked list को पॉइंट कर रहा होगा, तो इसलिए आपको इस तरीके से आपने middle of the linked list को फाइंड आउट कर लिया। नाउ अब आगे बढ़ते हैं स्टेप नंबर टू पे, जो हमारी ओरिजिनल प्रॉब्लम थी checking whether it is a palindrome और not. अब आपका स्टेप नंबर वन तो कंप्लीट हो गया, middle of the linked list find out करने का आपको तरीका आ गया, दो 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 तरीके आ गए। नाउ स्टेप नंबर टू पे आ जाओ। अब स्टेप नंबर टू को भी अ, अलग से देखते हैं, reverse the other half of the linked list. Now जो स्टेप वन का रिजल्ट था, स्टेप वन का रिजल्ट आपको इधर बिल्कुल मिडिल पे बिठा देगा, middle of the linked list पे, ठीक है। आफ्टर स्टेप वन में लिख देता हूँ इधर, आफ्टर स्टेप वन आपकी ये पोजीशन होगी। तो उसके बाद स्टेप टू हमारा ये था कि reversing the other half of the linked list. अब हमें इसको रिवर्स कैसे करना है, बेसिकली अब जो आफ्टर स्टेप टू है, आफ्टर स्टेप टू जो आपका आउटपुट होना चाहिए ना, वो कुछ इस तरीके से होना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आर ए डी ए आर इस तरीके से होना चाहिए आपका जो स्टेप टू के बाद आउटपुट होगा। तो आपको basically other half of the linked list को रिवर्स करना है, समझ गए आप। <clears throat> सो, अब अब मैं आपको ये एक्सप्लेन करूँगा कि इसको रिवर्स कैसे करोगे आप। नाउ अब हम देखेंगे कि सेकेंड हाफ को हम रिवर्स कैसे करते हैं, उसका लॉजिक मैं आपको समझा देता हूँ। और ये कोड मैंने लिख भी दिया है, कोड स्निपेट है, तो इसका यूज़ करके आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो। सो ये एक और नई प्रॉब्लम आप सीख जाओगे। सो पहले आपने तो सीखा कि middle of the link list पे एफिशिएंटली कैसे पहुंचते हैं, अब how to reverse a link list. तो दो प्रॉब्लम तो आप इस प्रॉब्लम के अंदर वैसे ही सीख गए। सो लेट्स गो, समझाता हूँ मैं आपको। सबसे पहले इनिशियलाइजेशन स्टेप आप समझ लो। जो हम क्या करेंगे कि दो पॉइंटर्स को लेंगे फ़िलहाल, P1 ले लो आप एंड P2। Okay, now जो P1 और P2 है वो आपका बेसिकली P1 तो रहेगा इधर और P2 रहेगा आपका इधर। तो इनिशियलाइजेशन स्टेप में आपको आ, सबसे पहले P1 को बिल्कुल जो मिडल था, अब मान लो आप मिडल को टेम्पररी नोड से या फिर मिडल पॉइंटर से डिनोट कर रहे हो, तो P1 को आप मिडल का एड्रेस असाइन कर देना। ये इनिशियलाइजेशन स्टेप्स हैं, और P2 को मिडल के नेक्स्ट का। ओके, तो ये हो गया इनिशियलाइजेशन स्टेप एंड ये थर्ड, तो सॉरी सेकंड, फर्स्ट ये हो गया और सेकंड ये हो गया। सेकंड में आप P1 के नेक्स्ट को नल कर देना, क्योंकि हम इसको रिवर्स करेंगे तो रिवर्स करने के बाद ये Linked List कुछ इस तरीके से होनी चाहिए आपकी। ये देखो डी ए आर इस तरीके से। ओके, सो अब समझ में आ गया इसको नल क्यों करना है, बिल्कुल इनिशियल में P1 के नेक्स्ट को, ताकि यहाँ पे हम इसको टर्मिनेट कर सकें। रिवर्स जब हो जाएगी ये पूरी तो Linked List का टर्मिनेशन पॉइंट हमारा जो अभी स्टार्टिंग पॉइंट है वहाँ पे टर्मिनेशन पॉइंट हमारा सेट हो जाएगा। सो स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं कि हमें जब तक P2 जो P2 पॉइंटर है नल को हिट ना कर दे तो हमें ये लूप रन करना है। और शुरुआत में क्या करेंगे हम, P2 के नेक्स्ट का, P2 का नेक्स्ट कौन सा है, इस वाली नोड का एड्रेस जो है आपको इस वाली नोड का एड्रेस एक टेम्परेरी पॉइंटर के अंदर सेव करना पड़ेगा, क्योंकि हम इस लिंक को, इस वाले लिंक को ब्रेक करने वाले हैं। ओके, सो, आपको सो हम इस वाले लिंक को ब्रेक करने वाले हैं और इसीलिए हमें इस नोड का एड्रेस सेव करना ज़रूरी है, जो कि हम टेम्प में पहले ही सेव कर लेंगे। ओके, नाउ P2 का जो नेक्स्ट है, मतलब जो P2 जिसको पॉइंट कर रहा था, अब उसको ना पॉइंट करते हुए वो अपने प्रीवियस नोड है, जो उसकी प्रीवियस, जो उसके पहले नोड है, पिछली नोड को पॉइंट करेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, P two next equal to P one, P one इसके पीछे है तो P two next equal to P one, simply हमने ये कर दिया। ओके, नाउ और जो हम इनिशियल में जो इनिशियलाइजेशन स्टेप था P one next equal to null, ये तो हम कर ही चुके हैं। तो पी वन का जो नेक्स्ट था वो नल हो चुका है, नल नल सेट हो चुका है, तो ये लिंक हमने पहले ही ब्रेक कर दिया है। नाउ नेक्स्ट स्टेप क्या है, P one equal to P two, मतलब पी वन को यहाँ पे ले आओ, यहाँ से हटा के, और पी टू को टेम्प, जो कि ये नोड था, टेम्प क्या था, पी टू का नेक्स्ट, पी टू का नेक्स्ट ये था पी टू का नेक्स्ट, तो इसलिए हमने पी टू को यहाँ शिफ्ट कर दिया, एक एक आगे बढ़ा दिया। बेसिकली इसमें कोई ज़्यादा बड़ा लॉजिक नहीं है, हमने इसको एक एक स्टेप फर्दर आगे बढ़ा दिया है, बस पी टू को यहाँ से हटा दिया है। नाउ अब सेम लॉजिक अप्लाई करो, जो पी टू का नेक्स्ट था वो टेम्परेरी में सेव कर लिया, पी टू का जो नेक्स्ट था अब उसको हमने मॉडिफाई कर दिया, पी वन को पॉइंट कर रहा है, तो अब ये जो था ये हमारा इसको पॉइंट कर रहा है, ना कि नल को, तो ये इसको पॉइंट कर रहा है। और अब हमने सिंपली कुछ नहीं करना, दोनों को एक एक शिफ्ट करना है। इसको जब एक शिफ्ट करेंगे तो ये नल को पॉइंट करने लग जाएगा, और जब हम इसको शिफ्ट करेंगे तो ये यहाँ पे पॉइंट करेगा। तो ये भी हो गया। अब ये टर्मिनेशन कंडीशन हमारी हिट हो गई क्योंकि पी टू हमारा नल हो गया, तो ये लूप ब्रेक हो जाएगा आपका, और आपके पास जो Linked List होगी आपके पास इस तरीके से Linked List ऑब्टेन रिवर्स हो जाएगी बेसिकली। और और लास्ट में जब ये लूप जैसे ही ब्रेक हो तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, जब भी ये ब्रेक होगा तो आपको ये कोड के अंदर नेक्स्ट लाइन ये लिखनी है यहाँ पे, सपोज इस तरीके से, suppose head two equals to P one. Now जो इसका Linked List का न्यू हेड होगा वो होगा ये पी वन होगा। So head two is this, so आप रिटर्न कर दोगे हेड टू। सो आपको समझ में आ गया रिवर्स कैसे करना है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब हमारे पास Linked List के दो हेड होंगे, ओके, और अब देखते हैं आगे हम इसको किस तरीके से चेक करेंगे कि palindrome है कि नहीं। नाउ हमारे पास जो Linked List है अब वो कुछ इस तरीके से है।
R A D A R, okay, इस तरीके से। स्टेप टू में जो हमने रिवर्सल अप्लाई किया था वो इस हाफ पे किया था, और ये हाफ हमारा बिल्कुल एज इट इज़ पहले की तरह ही है। सो, इस हाफ को हम कैसे एक्सेस कर रहे थे, हेड पॉइंटर के थ्रू। सो, जो हेड पॉइंटर है आपका वो इसको पॉइंट कर रहा था, और जो आपका हेड टू है वो किसको पॉइंट कर रहा था, इस हाफ को, इस हाफ की स्टार्टिंग को। ओके, सो नाउ अब आपको करना क्या है, एक वाइल लूप लगाना है। वही एक आप सिंपल सा यहाँ पे फ्लैग ले लेना, flag variable equal to zero. Flag variable ये चेक करने के लिए होगा कि अगर एनीवेयर अगर मिसमैच अकर होता है, सपोज़ यहाँ पे आर था और यहाँ एफ था और यहाँ आर था, तो अगर ये मिसमैच हो जाते हैं तो हमें फ्लैग सेट कर देना है, जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि ये palindrome नहीं है, कि हमारा जो वर्ड्स हैं वो मिसमैच हुए हैं और हमारा मिसमैच होना नहीं चाहिए, बिल्कुल मिडिल तक एक से एक वर्ड से वर्ड आपका मिलना चाहिए, एक एक लेटर। सो जस्ट आपको इसमें यही देखना है कि head to the data double equals to, sorry not equivalent to, if is not equivalent to head two's data, then you set the flag equivalent to 1 and then you break out of the loop. Otherwise आपको बिल्कुल वही head, head equals to head to the next. ये तो मैं रफली बना रहा हूँ, बेसिकली आपको लॉजिक समझने की ज़रूरत है, तो लॉजिकली आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर हो क्या रहा है। तो हमने एक एक करके इसको मिलाते जा रहे हैं। बेसिकली आर को आर से चेक किया, ओके, नेक्स्ट स्टेप पे आगे बढ़े, आ ए को ए से चेक किया, ठीक है, सही है। और देन जैसे ही आप मिडिल पे आए, डी को डी से चेक किया, क्योंकि इधर से भी वो बोलेगा कि डी है डेटा, इधर से भी बोलेगा डी है डेटा। हेड टू का नल इधर है और इस Linked List का भी ये भी नल को ही पॉइंट कर रहा है। तो बेसिकली बात ये है कि आपको याद होगा आपने स्टेप नंबर टू में क्या किया था, इस मिडिल वाली नोड के नेक्स्ट को, जो ये मिडिल वाली नोड थी ना, मिडिल वाली नोड के जो नेक्स्ट को नल किया था सेट, तो जब यहाँ से जाओगे, इस नोड पे आओगे, इस नोड का नेक्स्ट देखोगे तो नल हिट करेंगे, इधर से आएँगे, इधर से भी इस नोड का नेक्स्ट देखेंगे तो नल हिट कर जाएँगे। तो ये वाली कंडीशन आपकी हिट हो जाएगी और ये लूप हो जाएगा आपका टर्मिनेट। सो मिडल पे आते ही ये लूप टर्मिनेट हो जाएगा। मिडल पे लूप आते ही जब टर्मिनेट होगा तो अगर इस रेडार वाले एग्जाम्पल को देखें तो कहीं पे भी ये वाली कंडीशन ट्रू नहीं हुई है, कहीं पे भी, तो फ्लैग भी सेट नहीं होगा। फ्लैग सेट नहीं होगा तो यहाँ पे हमारी ये कंडीशन है ही लूप के बाहर की, if flag double equals to zero implies that return palindrome, else अगर फ्लैग सेट है, if else if flag is one then return not palindrome. Simple सा लॉजिक है। सो, ये आपका लॉजिक था इस प्रॉब्लम के लिए। ऑलराइट, आपका ये हो गया और फोर्थ भी हमने कर लिया। तो ट्रेवर्सिंग करने के बाद आपकी palindrome हमने चेक कर ली, दो हेड के थ्रू ट्रेवर्सिंग करी है, वो भी आपने पीछे देख चुके हो। सो हमने चारों स्टेप्स कवर कर लिए हैं। चारों स्टेप्स कवर करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम हो चुकी है सॉल्व। नाउ मेथड टू की अगर हम बात करें तो space complexity and time complexity हम डिस्कस कर लेते हैं। नाउ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के रिस्पेक्ट में देखें, get the middle of the link list, तो ये हम अचीव कर सकते हैं ऑर्डर ऑफ एन में। ये आपने देखा भी होगा, आपको सिर्फ हाफ ऑफ द एलिमेंट्स को ट्रेवर्स करना पड़ा था, तो इसकी ऑर्डर ऑफ एन हो गई टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पार्ट वन की। Reversing the other half of the link list, इसमें भी आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ हाफ ऑफ द एलिमेंट्स को ही ट्रेवर्स करना पड़ा था, तो इसकी भी आप ऑर्डर ऑफ एन जोड़ लो। नाउ अब जो फोर्थ पार्ट था, फोर्थ पार्ट, पार्ट में भी आपको ट्रेवर्सिंग करनी पड़ी, वो भी हाफ ऑफ द एलिमेंट्स की, तो वहाँ पे भी order of N time complexity हुई। तो ओवरऑल इसको, ओवरऑल अगर हम बोलते हैं तो एक साथ, तो इसको ऑर्डर ऑफ एन ही माना जाएगा, क्योंकि ये कांस्टेंट कांस्टेंट कांस्टेंट, तो ये ऑर्डर ऑफ एन हो गया। तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो हमने कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ नहीं किया, ना कोई स्टैक ना कुछ, बट कुछ एक्स्ट्रा वेरिएबल्स यूज़ करे हैं, वो भी still it is a constant space. So order of one इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। सो आप, आपसे अगर इंटरव्यू में पूछा जाएगा ये क्वेश्चन तो आपको हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप समझाना है, और हर स्टेप में अगर आपका मन करे ब्रूट फोर्स और ऑप्टिमल दोनों बता सकते हो, ऑप्टिमल बताना है सीधे, ऑप्टिमल भी बताना। तो सारे स्टेप्स आप क्लियरली एक्सप्लेन करना, और अगर इसके अलावा भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में आप बता बोल सकते हो। सो लेट्स सी आपको समझ में आता है कि नहीं, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जल्दी और भी बहुत सारे वीडियोस Linked List पे लेके आ रहा हूँ मैं। So stay tune and stay safe. या बाय।